नमस्कार दोस्तों वंदे भारत मिशन के तहट दुबई से यात्रियों को लेकर आ रहा एर इंडिया का विमान शुकरवार शाम केरल की कोजी कोट एरपोर्ट के पास हाथसे का शिकार हो गया खबर के मुताबिक विमान में 184 यात्री और 7 क्रू मेंबर थे हाथसे में प्लेन के पाइलेट और को पाइलेट की मोथ हो गई इस हाथसे की वज़ा एरपोर्ट के खतरनाक पक्ति को बताया जा रहा है सांती बारिश के कारण वहाँ पानी भी जमा होने की बात कही गई लेकिन आपको बता दे कि दुनिया में एसे कई खतरनाक एरपोर्ट है जिनके रन्वे देखकर आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे इसे में आज हम आपको दुनिया के कुछ खतरनाक एरपोर्ट के बारे में बताने जा रहे हैं जिबरॉल्टर अंतरास्टी हवाई अड्डा बता दे इस एरपोर्ट को दुनिया का सबसे खतरनाक हवाई अड्डा कहा जाता है दरसल यहां एरपोर्ट मुखी सड़क से होकर गुजरता है इसे में जब भी यहां प्लेन लेंड करना रहता है तब ट्राफिक को रोग दिय जाता है इसका नजारा देख आप अपनी आखो पर यकिन नहीं कर पाएंगे प्रिंसेस जूलियाना इंटरनेशनल एरपोर्ट इस एरपोर्ट पर लेंडिंग के समय काफी बड़ा हदसा भी हो सकता है यह एरपोर्ट भारी आवादी बाले छेतर में बना हुआ है जब प्ल पारो वीमान छेतर भूटान इसे खतरनाक एरपोर्ट में गिना जाता है क्योंकि यह एरपोर्ट हिमालय के परवतों में बना हुआ है यह काफी छोटा है और इस पर प्लेन को लेंडिंग करवाते वक्ते उसे घुम कर उतारा जाता है चट्टानों के बीच बना यह एरपो में लिकि आपटे धाके इस एरपोर्ट पर लेंडिंग करवाना टेडी खीर है इसका रणवे दूसरे एरपोर्ट की तरह सीधा नहीं है साथ यह ढृलान पर इस्तित है एसे में प्लेन लेंडिंग के वक्त काफी कापता है साथ ही इस दुरान इस पर कंट्रोल करना काफी म इस कारण जब भी प्लेन उडान भड़ता है तो वो काफी हिलता है बता दे इस एरपोर्ट के रनवे की लंबाई छोटी होने के कारण यहाँ कई विमान हाथसे का शिकार हो चुके हैं मरीन कोर एर स्टेशन फूटे नमा इस एरपोर्ट को खतरनाक कहा जाता है क्योंकि ये एरपोर्ट चारों तरफ से पार्क, इस्कुल और बिजनस स्पोर्ट के साथ घिरा हुआ है अगर यहां लेंडिंग के वक्त कोई भी दुरगटना होती है तो बड़ा हाथसा हो सकता है वहीं बात करें अगर नियमों की तो एरपोर्ट को खाली एरिया में होना चाहिए जो यहां नहीं दिखाई देता यही वज़ा है कि यह दुनिया के खतरनाक एरपोर्ट में शामिल है तो दोस्तो आपको इन सभी एरपोर्टों में कौन सा ज़्यादा खतरनाक लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक और चेनल को सब्स्राइब करना ना भूले